Morning everyone. I am Mrs. PARWATI KUMARI. Today is 28th day of online class for inter second year students. बच्चों, पिछले क्लास में मैं चैप्टर सेवन से तुलु वंश के शासक कृष्णदेव राय के बारे में आप लोगों को पढ़ा रही थी। अब मैं तुलु वंश के ही अन्य शासकों के बारे में आप लोगों को आगे बताऊंगी। अन्य शासकों में हैं तीसरे तीसरा शासक है अच्युत देव राय। अच्युत देव राय का समय है 1530 से 1542 ईस्वी, 1532 1542, 1530 से 1542 ईस्वी। कृष्णदेव राय की मृत्यु के बाद विजयनगर कमजोर पड़ने लगा। ध्यान दीजिएगा, कृष्णदेव राय विजयनगर का महान शासक था। उसका उत्तराधिकारी अच्युत देव राय बना। पुर्तगाली नाविक फर्नाओ नुनीज इसके काल में भारत आया। डेमिंगोस पेज एवं फर्नाओ नुनीज के यात्रा वृत्तांतों के आधार पर ही सीवेल ने अपनी पुस्तक फॉरगोटन एम्पायर लिखी है। अब हम तुलु वंश से ही अगला शासक के बारे में पढ़ेंगे। तो चौथे शासक हैं सदाशिव। तुलु वंश का चौथा शासक सदाशिव। इसका समय है 1512 से 1570 ईस्वी, 1512 टू 1570, 1512 से 1570 ईस्वी। सदाशिव तुलु वंश का चौथा शासक था। यह कृष्णदेव राय का भतीजा था। यह नाम मात्र का शासक था। राज्य की वास्तविक शक्ति इसके प्रधानमंत्री राम राय के हाथ में केंद्रित रही। राम राय ने बहमनी राज्यों में फूट डालो और राज्य करो की नीति अपनाई।
इस समय बहमनी साम्राज्य पांच भागों में विभाजित था, जिनमें पहला है बीजापुर का आदिल शाही। ध्यान दीजिएगा, बीजापुर का आदिल शाही, संस्थापक हैं यूसुफ आदिल शाह। समय है चौदह सौ नवासी ईस्वी, one thousand four hundred eighty nine, चौदह सौ नवासी ईस्वी। दूसरा है गोलकुंडा का कुतुब शाही, समय है, संस्थापक हैं कुली कुतुब शाह, समय है पंद्रह सौ बारह ईस्वी, one thousand five hundred twelve. तीसरा है बीदर का वरीद शाही, संस्थापक है अमीर अली वरीद, समय है पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी, one thousand five hundred twenty six, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी। चौथा है बरार का इमाद शाही, बरार का इमाद शाही, समय है संस्थापक फतेहुल्लाह इमाद शाह, समय है चौदह सौ चौरासी ईस्वी, one thousand four hundred eighty four, चौदह सौ चौरासी ईस्वी। पांचवा है अहमदनगर का निजाम शाही, पांचवा है अहमदनगर का निजाम शाही, संस्थापक हैं अहमद, चौदह सौ नब्बे ईस्वी, one thousand four hundred ninety, चौदह सौ नब्बे ईस्वी। जब इन बहमनी राज्यों को समझ में आया कि राम राय हमें फूट डाल रहा है, वह इस्लाम का अपमान कर रहा है, तब वे राम राय के खिलाफ एकजुट हो गए। उन्होंने मिलकर बीजापुर, अहमदनगर एवं गोलकुंडा को पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी के तालीकोट के युद्ध में विजयनगर साम्राज्य को परास्त किया। ध्यान दीजिएगा, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी के तालीकोट के युद्ध में विजयनगर साम्राज्य को परास्त किया।
अहमदनगर के निजाम शाह ने राम राय का सिर काट कर एक भाले पर टांग कर घुमाया। इस प्रकार न केवल राम राय अपितु समस्त विजयनगर का सर्वनाश कर दिया गया। अगला वंश है तुलु वंश के बाद अगला वंश है जो अंतिम वंश है वह है आरवीडु वंश। आरवीडु वंश विजयनगर साम्राज्य का चौथा वंश था आरवीडु वंश। इसका समय है 1570 से 1615 ईस्वी। 1570 से 1615 ईस्वी, 1570 टू 1615, 1570 से 1615 ईस्वी। विजयनगर के पतन के पश्चात तिरुमाल ने आरवीडु वंश की स्थापना की। ध्यान दीजिएगा, विजयनगर का जब पतन हो गया उसके बाद तिरुमाल ने आरवीडु वंश की स्थापना की। आरवीडु वंश ने पेनुकोंडा, पेनुकोंडा एवं चंद्रगिरी, चंद्रगिरी से शासन किया। रंग तृतीय व्यक्ति का नाम है रंग तृतीय विजयनगर साम्राज्य का अंतिम शासक सिद्ध हुआ। ध्यान दीजिएगा, रंग तृतीय विजयनगर साम्राज्य का अंतिम शासक था। अगले क्लास में हम नायंकर व्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।